Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो आपका अभी AAI ATC का 25 March का शिफ्ट थर्ड का जो एग्जामिनेशन है कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पर हम देखते हैं क्या चीज़ें और हमें चेंजमेंट इसमें देखने को मिला। जैसे आपका यहाँ पे फिजिक्स और मैथ्स हो गया, physics and basically engineering maths जो है इन्होंने सिलेबस में बोला हुआ था, लेकिन जो आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं उसमें इंजीनियरिंग जैसा कुछ बचा नहीं है, ठीक है। तो इंजीनियरिंग काट दो, फिजिक्स और मैथ्स का देखते हैं, ठीक है। चलो सीधा शुरू करेंगे, टू द पॉइंट बातें करते हैं। यहाँ पे हम ज़्यादा इधर उधर की बातें करेंगे नहीं। ऑल राइट, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपसे बात करूंगा मैथ के ऊपर कि मैथ में आपको क्या चीज़ें देखने को मिली हैं और क्या नहीं मिली हैं, कैसा क्या पेपर रहा। मैथ में सबसे पहली बात तो अभी जो सुबह से आपने देखा पीएनसी तो कॉन्टीन्यूसली आ रहा है, ठीक है। पीएनसी के भर भर के क्वेश्चंस आए हैं, प्रोबेबिलिटी के आए हैं। अब यहाँ पर आपको एक नई चीज़ और ध्यान में रखनी है कि इन्होंने अभी ट्रिग्नोमेट्री पूछनी स्टार्ट करी है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री बेसिक सी ट्रिग्नोमेट्री और ठीक है, जो क्लास टेंथ के लेवल की होती है वो ट्रिग्नोमेट्री इन्होंने यहाँ पर डाली है और इसके कम से कम आपको चार से पांच क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। अच्छा, मैं बताता हूँ किस टाइप के क्वेश्चंस, जैसे कि बेसिक आइडेंटिटीज के क्वेश्चन हो गए। अगर आपको tan x equal to three by four दिया गया है तो आपको निकालना है यहाँ पर tan x by two into में साइन एक्स बाई टू, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। तो जैसे कि एक आपका क्वेश्चन पूछा गया साइन थ्री एक्स की आइडेंटिटी से रिलेटेड, आपका इसके फॉर्मूला से रिलेटेड एक क्वेश्चन आया है, ठीक है। फिर आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया कि टेन पाई बाई एट की वैल्यू निकाल दो, ठीक है, टेन पाई बाई एट की वैल्यू निकालनी थी। तो इस टाइप के आपके जो ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चंस हैं वो पूछे गए हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे बात करूं वेक्टर की, तो वेक्टर्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं, मतलब भर भर के जो वेक्टर और आपका थ्री डी ज्योमेट्री है, ठीक है, वेक्टर और थ्री डी ज्योमेट्री, मतलब इन अगर मैं आपसे बात करूं पूरे के पूरे जो थर्टी क्वेश्चंस है ना वो इन चार टॉपिक में सिमट जाते हैं आपके। Vector, three D geometry, trigonometry हो गया, और फिर इसके अलावा आपका हो जाता है यहाँ पे आ, ये पीएनसी एंड प्रोबेबिलिटी, ठीक है, पीएनसी हो गया, प्रोबेबिलिटी हो गया, इन चार टॉपिक से ही आपका फिर आपका ट्रिग्नोमेट्री हो गया बेसिक सा। इन चार टॉपिक पांच टॉपिक से ही आपके पूरे थर्टी के थर्टी क्वेश्चंस पूछे गए। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो मैट्रिक्स से आपका यहाँ पर एक क्वेश्चन देखने को मिला, वो भी डिटर्मिनेंट के ऊपर, ठीक है। उसमें आपको एक मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करना था, तो एक क्वेश्चन तो यहाँ से ये हो गया। और इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूँ तो आपका जो इंटीग्रेशन है, इंटीग्रेशन से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया। लिमिट से यहाँ पर आपका कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला, न्यूमेरिकल मेथड से कोई भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला। इसके अलावा जो आपका कन्वर्जेंस एंड डाइवर्जेंस होती है सीरीज में, उससे एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिला, कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस से, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो वेक्टर्स में आपका इक्वेशन ऑफ प्लेन से क्वेश्चंस पूछे गए, ठीक है। मतलब वेक्टर में तो बहुत सारे क्वेश्चंस थे। और हाँ, एक बात और मैं आपको बताता हूँ, इक्वेशंस ऑफ प्लेन जिनका आगे आने वाले में शिफ्ट वगैरह में एग्जाम है, वो एक चीज़ का ध्यान रखें, क्वेश्चंस जो है आपका एक क्वेश्चन के अंदर दो दो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, यानी कि आपको दो वैल्यूज पूछी जा रही हैं, कॉमा करके जो आंसर रहते हैं, पता है ना, तो वो उस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके, यानी कि आपको एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चंस करके पूछे जा रहे हैं, ठीक है। यानी कि टाइम टेकिंग है, पेपर आपका लेंदी है, ये बात माननी पड़ेगी, ठीक है। लेंदी पेपर है, अगर आप पूरा पेपर एक बार खुद करके आ रहे हो, पूरा देख के आ रहे हो, तो ये भी अपने आप में बड़ी बात होगी। चलिए खैर, इक्वेशंस ऑफ प्लेन हो गया, देन आपका डबल डबल क्वेश्चंस आ रहे हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखना। फिर आपका यहाँ पे जो लीनियर इंडिपेंडेंसी होती है, Linear independency of vectors, independency of vectors, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस जो है देखने को मिले हैं। अच्छा, जो एओ वाले बच्चे हैं ना वो इस चीज़ को थोड़ा सा अच्छे से देख करके जाओ, वेक्टर आपकी बहुत पूछे जा रहे हैं और जहाँ तक फ़ायदा मिला होगा तो एओ वाले बच्चों को काफ़ी फ़ायदा मिला होगा ये जो एग्जामिनेशन हुआ है आपका भी ATC का, है ना। तो ये चीज़ है। इसके अलावा आपका ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हो गई और यूनिट वेक्टर्स निकालने को पूछा गया था, ठीक है। यूनिट वेक्टर्स आपके फाइंड आउट करने थे, मतलब वेक्टर से हर मतलब वेक्टर में इन्होंने लमसम सारी की सारी चीज़ें हो गई, इक्वेशन के ऊपर डिपेंडेंसी हो गई, इंडिपेंडेंसी हो गई, है ना। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आपकी मैथ में पूछी गई हैं, ठीक है। और बस इलेवन ट्वेल्थ लेवल का यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें रही हैं, ट्वेल्थ लेवल का तो नहीं, इलेवंथ लेवल में ही होती हैं ये सारी चीज़ें मोस्टली। और फिर आपका टेंथ लेवल की यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री भी आप थोड़ा सा देख करके जाना, ठीक है, जो एओ वाले बच्चे हैं उनके लिए। क्लियर है ये सारी की सारी चीज़ें? हाँ ठीक है, चलो अब यहाँ पर आपका मैथ का सेक्शन हो गया। बात करते हैं थोड़ी सी फिजिक्स के बारे में। फिजिक्स में आपकी कैसा आ, कैसा क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या यहाँ पर आपका डिफरेंस देखने को मिला है। तो फिजिक्स में आपका जो मॉडर्न फिजिक्स है यहाँ से कोई भी क्वेश्चंस नहीं आए हैं। फिर रही बात आपकी वेव और रे, मतलब ऑप्टिक्स को ना इन्होंने ऐसे दरकिनार किया है कि मतलब ये इन्होंने कभी देखा ही ना ऑप्टिक्स को। तो वेव और रे ऑप्टिक्स से यहाँ पर रे से कोई क्वेश्चन नहीं आया, वेव से एक क्वेश्चन आया, ठीक है। तो वो वही बात है कि पहले रे से एक दो आ रहे थे, अभी पहले की जो फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट हुई है अभी इन्होंने एक वेव से दे दिया, तो बस ये डाल दिया ऐसे ही, ठीक है। बाकी आपका जो पूरा का पूरा है वो आपका पेपर आ रहा है यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से आ रहा है। इसके अलावा अभी जो है रिसेंटली आपका सरफेस टेंशन के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं। सरफेस टेंशन जो आपकी शिफ्ट थ्री हुई है इसमें सरफेस टेंशन यानी कि जो आपकी टेंशन फोर्स होती है इसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिले हैं, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा अच्छे से करना है। इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं तो आ, मतलब लमसम लमसम फिर आपके फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस थे। फॉर्मूला बेस्ड मतलब ईजी क्वेश्चंस तो नहीं थे, थोड़े लेंदी टाइप क्वेश्चंस थे, जैसे कि आपका बर्नौली थ्योरम के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। क्या पूछा गया भाई, बर्नौली थ्योरम के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया आपसे। फिर इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूँ तो रेनॉल्ड नंबर के ऊपर भी आया है, ठीक है, रेनॉल्ड्स नंबर के ऊपर भी आपका न्यूमेरिकल टाइप आया हुआ है। और इसमें आपका फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से तो क्वेश्चंस आए ही हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म हो गया, मैग्नेटिज्म। फिर अगर मैं आपसे बात करूं यहाँ पे मैकेनिक्स के भी क्वेश्चंस देखने को मिले हैं दो तीन, ठीक है, मैकेनिक्स के भी आपके दो से तीन क्वेश्चंस जो हैं देखने को मिले हैं। अच्छा, आप लोगों का क्या रिव्यू रहा है, जिन लोगों ने एग्जाम दिया है ना, आपने क्या फील किया, क्या बातें हैं, वो भी आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं है, कमेंट करके बताओ आपके क्या यहाँ पे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, <coughs> ठीक है। चलिए खैर, और फिर आपका जो बेसिक यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में बी का रिलेशन होता है वन बाई सी से, इस फॉर्मूले के ऊपर भी बेस आपके जो है क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है। आ, हाँ ठीक है, तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। बाकी आप समझ गए होंगे फिजिक्स में जो आपका बेसिक पैटर्न है वो बिल्कुल नहीं पूछा जा रहा है, थोड़ा सा हटके, थोड़ा सा क्या सारी की सारी चीज़ें हटके आ रही हैं, ठीक है। तो बस अब जो भी है, आपने जैसा भी पेपर दिया, जो भी हुआ सब ठीक है, उसके बारे में आप ज़्यादा ना टेंशन मत लेना, जो हुआ सो हुआ, अब आगे देखा जाएगा, ठीक है। आपने जो पढ़ाई करी है वो वेस्ट थोड़ी जाएगी। अभी आपका ये H P, H P C L का शायद एग्जामिनेशन होना है, अभी एच पी सी एल के फॉर्म वगैरह निकले और भी निकलेंगे अभी, ठीक है।
तो फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होना है आपका नेक्स्ट वाला, तो उसमें अभी जॉब्स वगैरह आएंगी तो उनके लिए आप अप्लाई करना, और जिनका अच्छा हुआ है उनके लिए तो ऑल द बेस्ट है, ठीक है। चलो और इसके आगे देखते हैं अब यहाँ पे जो आपका नॉन टेक वाला पोर्शन रहा है, नॉन टेक्निकल वाला पोर्शन। वैसे नॉन टेक्निकल वाले पोर्शन में ज़्यादा कुछ वेरिएशन है नहीं, कुछ खासी चीज़ें भी नहीं है। मैं आपको पहले जीके के बारे में ही बता देता हूँ जो कुछ टाइप के, जिससे कि आपको पता चल जाए किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। एक क्वेश्चन आया आपका कि लास्ट मुगल एम्परर कौन सा था, लास्ट मुगल एम्परर, तो ये तो सबको पता है भाई, बूढ़े से हो गए थे ये आपके बहादुर शाह जफर। फिर इनको जो है रंगून में जेल में डाल दिया गया, फिर इनकी रंगून में ही जो है मृत्यु हो जाती है 1857 के रिवॉल्ट के बाद, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका एक आया है छोटा सा। फिर आपका ये क्वेश्चन पूछा गया कि नेशनल स्पोर्ट्स डे जो है, नेशनल स्पोर्ट्स डे ये कौन से प्लेयर को डेडिकेटेड है, ठीक है, कौन से प्लेयर को डेडिकेटेड है ये क्वेश्चन पूछा गया। जिनको इस क्वेश्चन का आंसर पता हो वो फटाफट से नीचे कमेंट करना। फिर हाँ ठीक है, फिर देखो आपका एक क्वेश्चन पूछा गया कि फ्रंटियर गांधी किसको बोला जाता है, फ्रंटियर गांधी किसको बोला जाता है, तो फ्रंटियर गांधी आपको पता होगा अब्दुल गफ्फार खान जी को बोला जाता है, क्लियर है, इनको हिंदी में सीमांत गांधी भी बोलते हैं। और फिर आपका एक क्वेश्चन पूछा गया कि जनवरी 2021 में, जनवरी 2021 में कितनी यूटीज हैं टोटल, तो आपको पता है ना कि दो अभी यूटी आपकी मिला के एक कर दी गई थी, दादर एंड नागर हवेली एंड दमन एंड दीव, तो अभी वो दोनों मिलाकर के एक हो गई हैं, तो बताओ आप कितनी टोटल यूनियन टेरिटरी बची, फटाफट से बोलो। चलो इसके बाद में देखो अगला क्वेश्चन आपका ये पूछा गया कि इंडिया जो है किस टाइप की इकोनॉमी है, ठीक है, तो इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस पूछे गए, India is what type of economy, तो इंडिया किस टाइप की इकोनॉमी है, मिक्स्ड इकोनॉमी है इंडिया, ठीक है। तो ये इस टाइप के कुछ क्वेश्चंस आए हैं। और जो आपके क्वेश्चंस हैं, एक बात और बताऊं, जो फिजिक्स और मैथ में, वेट अ सेकंड, देखो फिजिक्स और मैथ में जो मैंने ऊपर आपसे बात करी, फिजिक्स एंड मैथ में क्वेश्चंस जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है ना, वो एक क्वेश्चन में दो दो क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखना, आपको टाइम उसी हिसाब से मैनेज करना है। फिर एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन दे रहा है क्योंकि वो है ना, बात समझ पा रहे हो मेरी। चलो ये हो गया। इसके बाद में अब देखो मैथ में तो वही है, मैथ में कुछ मतलब नहीं है बताने का, मैथ में वही टॉपिक आ रहे हैं जो शिफ्ट वन शिफ्ट टू में आए हैं, कुछ ज़्यादा डिफरेंट देखने को नहीं मिला, वही मैथ है, वही रीजनिंग है और वही इंग्लिश है। तो यहाँ पर हम फिर से बातें करके टाइम वेस्ट तो करेंगे नहीं, ठीक है। ज़्यादा है तो आप देख लो, वो शिफ्ट वन या शिफ्ट टू का जो एनालिसिस आपने नहीं देखा है उसमें मैंने आपको टॉपिक्स बताए हैं और उसी के वही टॉपिक बार बार आ रहे हैं, उन्हीं टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, एक दो एक दो, तो वो आप देख लेना। एंड फिर अब सेशन को यहीं पे एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.